पंच इसकंद जो संखारा है यानि जो पांच इसकंद हमारे होते हैं सरस्रीर के अंदर नाम और रूप, रूप में सारा फिजिकल पार्ट आता है और नाम में चार आते हैं जिसमें वेदना आती है, संग्या आती है, संखारा आता है और वियाना आता है इसमें जो संग्या सब्द है उसको मैमोरी बोलते हैं जब भी कोई information हम देखते हैं अपनी आक से नाक से कान से जीव से तवचा से वो हमारी पूरी पूरी जो information होती है किसी भी चीज की वो सारी सारी हमारी body में store होती है उस stories को मैमोरी का store बोलते हैं यानि कि जो याददास्त है जो यादगार है जो हमने याद किया है या जो हमने सीखा है वो सारा store हो जाता है उसको पाली भासा के अंदर प्राने समय में सैया बोलते हैं और बाद में इसको संग्या बोलने लगे आगी रेट में हम इसको memory बोल सकते हैं या दस बोल सकते हैं संग्या बहुत जादा important चीज इसली है क्योंकि हम अपने पूरे जीवन में बच्पन से लेके पैदा होने से लेके मा के पेट के अंदर भी हम सारा का सारा जितना अनुभव होता है temperature का और दबाब का जो pressure होता है महाँ pressure का और जो मा के पेट से light चंचन के आती है वो light का और जो दबाब होता है वो सारा का सारा हमारे सरीर के अंदर storage होता रहता है और जब हम मा के पेट से बाहर आते हैं उसके बाद से लेके और जब तक हम मरते हैं सारी information हमारी body के अंदर इखटी होती रहती है, वो सारे जितने भी अनुभव हैं, वो सब touch जितने भी हैं, फिलिंग जितने भी हैं, वो सब storage होते रहते हैं, और वो store होके सारे एक जिगा रहते हैं, जिसको हम संग्या या memory बोलते हैं, आज की समय में हम इसको hard disk drive बोल सकते हैं और RAM बोल सकते हैं, RAM का मतलब हो गया random access memory, यानि कि आपने पूरे दिन के अंदर जितनी भी चीज़ें देखी, या सूंगी, या चखी, या आपने छूके देखी, या आपने सुनी, वो सारी की सारी store होगी, मगर उसमें हर चीज़ store नहीं होगी, जो बार बार रिपीट होग तो हमारा जो storage है, वो full हो जाएगा, और हम ज़्यादा memory store नहीं कर पाएंगे, कुछ memory या जो परानी पड़ती जाती है, हमारे अंदर process होता है, कि वो memory या तो delete होती चले जाती है, या बहुत कमजोर हो जाती है, जिप में एक छोटी file में बहुत कमजोर होके, कम data के साथ में वो store होती रहती है, और जैसे जैसे वो जाती है, time के साथ में निकलती रहती है, जो बारबार repeat होती है, वो memory हमेशा live रहती है, और वो लगातार खुलती रहती है, जो काम आप करते रहते हैं, उस काम में आप export हो जाते हैं, क्योंकि memory folder को तुरंट खोल कर रखती है, वो random access memory म जो आप काम करके भूल जाते हैं और 3-4-5-6 मेने बाद अगर आप देखेंगे तो फिर आपको दुबारा से महत करनी पड़े ही क्योंकि उसका बहुत छोटा सा हिस्सा उसके अंदर श्टोर रहता है इसलिए जो किताब हम पढ़ते हैं अगर एक वार हम पूरी किताब पढ़ लें तो उसका 10-20-30% ही श्टोर कर पाते हैं मगर अगर वो किताब हम लगातार-लगातार के वार पढ़ते रहे हैं तो उसका परसंटेज बढ़ जाएगा वो 30% हो जाएगी 40 हो जाएगी, 50 हो जाएगी, 60 हो जाएगी और बहुत जादा रिपीट करेंगे तो 100% भी वो मेमोराइज यानि याद में आ जाएगी पैक्टिस में आ जाएगी संग्या इसलिए इंपोर्टेंट है या संग्या इसलिए इंपोर्टेंट है क्योंकि पटिच्चे समुत्पात के अंदर जो नाम आता है जो संग्यारे के अंदर बताया जाएगा जिसमें नाम और रूप का जो पांच इसकंद है यानि जो पांच हमारे ग्रूप है पांच चीजों के उसमें एक रूप होता है जो फिजिकल चीजी जो होती है जैसे computer में सारा hardware है उसको हम रूप बोलेंगे और जो computer का software है उसको man बोलेंगे ऐसे human का जितना सरीर है या animal का जितना सरीर है उसको हम hardware बोलते हैं और जिससे वो चलता है जो उसका mind होता है, man होता है उसको हम man बोलते हैं man चार्ट चीज़ों से मिलके बना है जो हम देखते हैं वो सारा सारा सैया होता है हमारी memory होती है जो detail code में change होके body के अंदर store हो जाती है वो memory match करती है सारी की सारी जो हमने देखा है देखने के बाद में वो संखारे में जाती है और संखारा जैसे हमारा होता है संखारा वो होता है जिसके अंदर गुण सोतर होता है कि हमें चाहिए या नहीं चाहिए या कैसे एक्ट करना है जैसे हम उसको एक्ट करते हैं तो वो वेदनाओं में आता है वेदनाओं हमारी बताती है कि हमें कैसे एक्ट करना है और फिर वो repeat करने से वियाना बन जाता है ये सारा का सारा system मुलकुल आज की रेट में जो computer बनते हैं या जो artificial intelligence बनती है वो सारा का सारा बुद्ध के उसी सिद्धान बनती है पूरी nature में पूरी प्रकती में एक ही सिद्धान थे जब भी आप mind बनाएंगे artificial intelligence बनाएंगे तब भी सिद्धान देखिये नेचर बनाएगी तब भी है हम नेचर हैं हम नेचर का पार्ट है हम भी बनाएंगे रूल वही है regulation वही है इसको हम कह सकते हैं कि बुद्ध ने सबसे पहरे discover किया मगर ये नेचर सिद्धान पे artificial intelligence के इद्धान पे 100 feet एकदम खरा होता है 100% धन्यवाद